जोहार दोस्तों, आप सबका नए इन्फॉर्मेशन के साथ हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग को पता होगा, अभी इलेक्शन का समय आने वाला है और जितने भी पार्टी हैं सभी अपना अपना योजना निकाल रहे हैं। झारखंड मुख्यमंत्री, झारखंड के जो मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन जी हैं, इनके द्वारा अभी एक योजना चलाया जा रहा है जिसका नाम है मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, जिसके तहत 18 साल से 50 वर्ष की महिलाओं को मैया योजना का मतलब एक हज़ार रुपया दिया जा रहा है, ठीक है। और इसी को देखते हुए बीजेपी के द्वारा एक योजना लाया जा रहा है जिसका नाम है गोगो दीदी योजना, जिसके तहत झारखंड की सभी महिलाओं को इक्कीस सौ रुपया दिया जाएगा, है ना। एक फॉर्म भरना है, आवेदिका का नाम, पति या पिता का नाम रहेगा, panchayat ward, block, mobile number, जिला और परिवार में कितनी संख्याएं हैं वो है, ठीक है। आवेदिका का नाम यहाँ फिर से होगा। भरोसी की बाहर झारखंड की महिलाओं का हर साल, मतलब हर साल पच्चीस सौ, पच्चीस हज़ार, है ना, हर साल पच्चीस हज़ार प्लस जो है दोस्तों ये आपका इस योजना से लाभ मिलेगा। लेकिन जब ये कब होगा, जब झारखंड में बीजेपी की सरकार बनेगी, ठीक है। इसी को देखते हुए फिर से जेएमएम के द्वारा एक योजना लाया जाने वाला है, देखिए, जिसका नाम है jmm सम्मान योजना। हर महीने की एक तारीख को पच्चीस सौ रुपया सभी महिलाओं के खाते में सम्मान राशि दिया जाएगा। पंजीकरण फॉर्म, दिनांक, यहाँ पे आवेदिका का नाम, पिता का नाम, पति का नाम, मोबाइल नंबर, वार्ड, ब्लॉक, जिला, कितने महिलाएं परिवार में है वो आवेदिका का नाम। देखिए, तीर धनुष करेगा सत्कार, हर माता बहन को हर साल तीस हजार मिलेगा, ठीक है। हर महीने, हर महीना पच्चीस सौ जेएमएम के इस jmm सम्मान योजना में दिया जाएगा और हर साल तीस हजार जो है दोस्तों ये आपके, आप झारखंड के सभी महिलाओं को दिया जाएगा। ये एक्चुअली अभी जो इलेक्शन हो रहा है उसके कारण ही इतनी सारी योजनाएं अलग-अलग पार्टी द्वारा निकाला जा रहा है ना। एक टाइप से झारखंड की महिलाओं को लोभ दिया जा रहा है ताकि वोट हासिल कर सके। देखिए इसमें और क्या है, jmm सम्मान योजना आज झामुमो की तीन सदस्यीय टीम जेएमएम के केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे के नेतृत्व में निर्वाचन आयोग पहुंची थी। इस दौरान झामुमो के तरफ से jmm सम्मान योजना चलाने की स्वीकृति चुनाव आयोग से मांग मांगी गई है। इसके तहत महिलाओं को तीस हजार रुपये दिए जाएंगे। यह नई योजना है जिसे झामुमो लॉन्च करना चाहती है। दरअसल झामुमो निर्वाचन आयोग के पास भाजपा की शिकायत लेकर पहुंची थी। झामुमो की तरह से एक पत्र भी सौंपा गया जिसमें कहा गया कि भारतीय जनता पार्टी द्वारा एक पंजीकरण फॉर्म प्रसारित किया जा रहा है जिसमें आवेदकों को गोगो दीदी योजना के तहत पंजीकरण के लिए आमंत्रित किया जा रहा है। इस फॉर्म में नाम, पता, मोबाइल नंबर, पंचायत, ब्लॉक, जिले का नाम आदि जैसे विवरण मांगे जा रहे हैं। इस योजना में हर महीने की ग्यारह तारीख को प्रत्येक महिला को इक्कीस सौ रुपये इक्कीस सौ रुपये और प्रति वर्ष पच्चीस हज़ार रुपये देने का वादा किया है। यह एक चुनावी हथकंडा है। देखिए सब अपने उगल दे रहे हैं ये लोग। और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा एक सौ तेईस के तहत परिभाषित भ्रष्ट आचरण की श्रेणी में आता है। यह उन्नीस सौ इक्यावन के प्रावधानों के तहत रिश्वत का प्रलोभन है। इसके बाद पत्र में कहा गया कि यदि गोगो दीदी योजना भारतीय जनता पार्टी द्वारा फॉर्म द्वारा जारी फॉर्म गोगो दीदी योजना आपके दिशा निर्देश के विरुद्ध नहीं है तो मैं भी झामुमो सम्मान योजना लागू करने की अनुमति मतलब उनको भी अनुमति दी जाए। देखिए मतलब झामुमो, जेएमएम और जेएमएम और जो बीजेपी है दोनों के बीच में भी महासंग्राम।